है जैसे अच्छा तुम्हारा नाम क्या है अच्छा तुम रहते कहां हो तो ऐसे हिंदी वाकियों के इंगिल स्पनारे के लिए जिस इस्ट्रेक्टे का इसक्रिया जाता है वह है वेल इसका मतलब होता है अच्छा इससे संटेंगा का रूल है सबसे पहले लिखेंगे वेल उसके बाद कॉमा लगाएंगे और फिर अपना सेंटेंस लिखेंगे सेंटेंस किसी विटेंस का हो सकता है आप कुछ एजांपल देखते हैं जिससे किया है अच्छे से समझ में आ जाए पहला है अच्छा तुम्हारा नाम क्या है तो इसके इंग्ल्सोगी वेल वाट दिजोर नेम वेल वाट छर नेम अगला जंपल अच्छा एग बात बताओ क्या तुम कल आ सकते हो तो इसके इंग्ल्सोगी वेल टेल मी 1 फिग न और किनिव कम टुमारो वेल टेल मी आ तिंसकं एम्दू आ होट दो आ हम अगला structure हमें अपनी daily life में ऐसे sentence जो बोलने पड़ते हैं जैसे इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि अच्छे कुआर एक actor है इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि हमें कड़ी मेहनत करने चाहिए तो चिन सेंटर में हमें बोलना होता है, इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है तो ऐसे इन दिवाकियों की इंगल स्वाय के लिए, जिस इस्ट्रक्चर का उच्छिया हता है, वह है, It Goes Without Saying इसका मतलब होता है, इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है It means कि अगर आप कोई ऐसी बात बता रहे हैं कि जिसके वारे में सबको पता है तो वे आपसे कहेंगे इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है और इसकी इंगिल स्वाया के लिए It Goes Without Saying का यूज किया जाता है इससे संटेवाय का रूल है अपसे पहले आप लिखेंगे It Goes Without Saying उसके बाद डाइड लगाएंगे और फिर अपना संटेंस लिखेंगे संटेंस टेंस के अंसार किसी भी टेंस का होज लगता है आप कोछ एजांपल देखते हैं जिससे कि यह इस्टेक्चर अच्छे से संवल में आ जाए पहला एजांपल है इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि हमें कड़ी मेहनत करने चाहिए It means कि ए बात हमें पहले से ही पता है कि हमें कड़ी मेहनत करने चाहिए तो इसकी इंगिल्स होगी इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि अच्छे कुआर एक एक्टर है इट मींस कि हमें पहले से ही पता है कि अच्छे कुआर एक एक्टर है तो इसकी इंगिल्स होगी इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है अगला एक्टर इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा तो इसकी इंगिल्स होगी इट गोज विदाउट सेंग डैड आई विल हेल्प यू हमें अपनी डेली लाइप में ऐसे संटे जो बोलने पड़ते हैं जैसे तुमने मेरी उमीदों पर पानी फेर दिया है उसने आपके प्रयाशों पर पानी फेर दिया है तो ऐसे हिंदी वाक्यों के इंगिल्स पनाए के लिए जिस इस्ट्रेक्टर काईज किया जाता है वहा है तुमने मेरी उमीदों पर पानी फेर दिया तो इसके इंगल सुगी You have thrown cold water on my hopes अगला एक्जांपर उसने मेरे सपनों पर पानी फेर दिया है तो इसके इंगल सुगी He has thrown cold water on my dreams अगला एक्जांपर हमें अपनी डेली लाफ में ऐसे संटे जोगों बोलने पड़ते हैं जैसे वे हमेशा तू तू मैमे करते रहते हैं उसको तू तू मैमे करना पसंद नहीं है तो जिन संटे तो बोलना होता है घरिकतल इसका हमज़र होता है छोटी-चोटी बातों पर जघाडते रहना आप कोश एक्यांपटल देखते हैं जिससे किया है इसलिक्टा अच्छे समन में आ जाए पहला एक्जम्पल है वह हमेशा तू-तु-मैमे करते रहते है इट मीज कि वे छोटी-छोटी बातों पर जगडते रहते हैं तो इसकी इंगिल्स होगी jin देअल वेज एक्सचेंज होट वर्ट्स देअल वेज होट वर्ट्स अगलर उसको तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तूल में में करना पसंद नहीं है तो इसकी इंगिल्स होगी की अगलर do ही डिजन्ट लाइक एक्सटेंजिंग घाट वार्ट इस ड्रक्षियर फाई हम या फिर हवा में उड़ना तो इसके इंगिल इसमाएं के लिए जिस फुरर खिया है वह है इसका हिंदी में मतलब होता है ज्यादा हवा में उड़ना या फिर ज्यादा बनना या हवा में उड़ना इससे संट्वाएं का रूल है सबसे पर इन विखेंगे सब्जेक्ट उसके बाद या और फिर लिखेंगे put on airs यहां पर जो put है यह main verb है इसलिए यह टेंस केम साथ change हो जाएगी उसके बाद object लिखेंगे आप कुछ example देखते हैं जिससे कि यह इस्टेक्ट अच्छे से समन्न में आ जाए पहला example है आजकर वो ज्यादा हवा में उड़ रहा है तो इसकी इंगिल् घू इज पूटिंग अने रस नावडेज रीच पूटिंग अने रस अगला example जादा हवा में मत उड़ो तो इसके इंग्ल्च होगी don't put on airs don't put on airs अग्ला आज जादा हवा में क्यों उड़ रहे हो तो इसकी इंगिल्च होगी why are you putting on airs why are you putting on airs अगला इस्टाक्टिर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे संटे जवोगो बने पढ़ते हैं जैसे कुल मिला कर ओ जहूट बोल रहा है कुल मिला कर सब कुछ अच्छा था तो जिन संटे में बोलना होता है कुल मिला कर तो इसकी इंगовать मानाँ के लिए इसका मतलब होता है कुल मिलाकर इससे संटेवाय का रूल है सबसे पहले आप लिखेंगे उसके बाद अपना complete sentence लिखेंगे sentence, tense के अंसार किसी भी tense का हो सकता है आप कुछ example देखते हैं जिससे कि यह हिश्टेव के अच्छे से समझ में आ जाए पहला example है कुल मिलाकर ओ जूँट बोल रहा था तो इसकी इंगल समय के लिए सबसे पहले आप लिखेंगे all in all उसके बाद sentence लिखेंगे जो की है ओ जूँट बोल रहा था तो इसकी इंगल सुगी he was telling a lie all in all he was telling a lie अगला example कुल मिलाकर सब कुछ अच्छा था तो इसकी इंगल सुगी all in all everything was all right अगला example कुल मिलाकर हमने बहुत enjoy किया तो इसकी इंगल सुगी all in all we enjoyed a lot structure 7 मैंने तो बस यू ही पूँचा था मैं तो बस यू ही वहां गया था मैंने तो बस यू ही उसे देखा था तो जिन हिंदी वाकियों में हमें बोलना होता है तो बस यू ही तो ऐसे वाकियों को इंगल सुग्छ में बोलने के लिए एक advanced English structure का उच्छ की एता है जो की है just casually इससे संटेवाय का रूल है सबसे पर आप लिखेंगे अपना subject उसके बाद just लगाएंगे और फिर work की second form लिखेंगे और उसके बाद object लिखेंगे और फिर casually लगाएंगे मैं तो बस यू ही वहां गया था तो इसकी English होगी I just went there casually आगला जापर मैंने तो बस यू ही उसे देखा था तो इसकी English होगी I just saw her casually I just saw her casually I just saw her